छोले भटूरे एक ऐसा फ़ूड है जो भारत के कोने कोने में खाया जाता है और खाया भी क्यों ना जाए, होता ही इतना टेस्टी है, पर लोगों की एक समस्या है कि उनके छोले भटूरे हलवाई के भटूरों की तरह नहीं फूलते। तो डोंट वरी, सारी समस्याओं का समाधान होगा, बस वीडियो के लास्ट तक आप मेरे साथ बने रहिए और सारी ट्रिक्स को फॉलो कीजिए, आपके भटूरे भी इतने ही फूले फूले बनेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं बिना देर किए हुए भटूरे बनाने की रेसिपी। और आज के भटूरे हैं पनीर वाले भटूरे। तो इन भटूरों को बनाने के लिए मैंने यहाँ लिया है 500 ग्राम मैदा। टिप नंबर वन, मैदा के साथ हमें डालनी है सूजी। तो यहाँ मैंने 500 ग्राम मैदा में डाली है 100 ग्राम सूजी, यानी कि 5 और 1 का रेशियो रखा है। सूजी डालना बेहद ज़रूरी है ताकि जो हमारे भटूरे हैं फूलने के बाद थोड़ी देर तक फूले रहें। साथ में डाली है मैंने स्वाद के अकॉर्डिंग नमक, एक चम्मच चीनी और एक टीस्पून डाला है मैंने इसमें इनो पाउडर। ये डालना बहुत ज़रूरी है और इनो को एक्टिवेट करने के लिए डाला है वाइट विनेगर। दोनों के रिएक्शन से ही बबल बनेंगे और भटूरे फूले फूले बनेंगे। दो बड़े चम्मच लिए हैं कुकिंग ऑयल, जिसमें से एक चम्मच मैंने अभी डाल दिया है और एक चम्मच बाद में काम आएगा। इन सारे इंग्रेडिएंट्स को हम बहुत अच्छी तरह से हाथ से मिला लेंगे और थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसको एक सॉफ्ट सा डो लगा लेंगे। ध्यान रहे जो भटूरे का डो है वो एकदम सॉफ्ट बनता है। तो इसी तरह से हमें इसको मिलाते हुए सॉफ्ट सा डो बना लेंगे। अब जो बाकी का ऑयल मैंने बचा के रखा था एक टीस्पून, वो इस समय हम हाथ से लगाते हुए इसको चिकना कर लेंगे, क्योंकि ये डो ऐसा होता है कि हाथ से बहुत ज़्यादा चिपकता है। तो इसके लिए क्या होगा, हाथ को हम ग्रीस करेंगे और उसके बाद में इसको हम सॉफ्ट करेंगे। दूसरी चीज़ है, इस मैदा को हमें गूंदना नहीं है। इस मैदा को इस तरह से देखिए, हम कोई भी फ्लैट सरफेस का एक चाहे पटला या परात कुछ भी ले लेंगे और इस तरह हम मैदा को पटकेंगे इसको। अभी तो शुरू में बहुत स्टिकी रहेगी मैदा ये, लेकिन धीरे धीरे आप देख रहे हैं चिकनी होने लगी है मैदा, है ना। ये चिपकना भी बंद कर देती है और बहुत सॉफ्ट सा डो बन जाता है इसका। ये देखिए, अब एकदम हमारा डो बन के तैयार हो गया है। क्योंकि हमने इसमें सूजी डाली है तो इसको फूलने में टाइम लगेगा। तो हम क्या करेंगे, इस डो को इकसार करते हुए कम से कम एक घंटे के लिए इसे रेस्ट पे रख देंगे। और इसके ऊपर से जो ऑयल बचा था स्पून में, इसको लेकर इसको इसके ऊपर वाले हिस्से पे लगाकर चिकना कर देंगे, ताकि ये जो मैदा है ऊपर से सूखे ना, इसमें पपड़ी ना बने। अब इसको ढककर एक घंटे के लिए रेस्ट पे रख देते हैं। तब तक हम इसकी स्टफिंग बना लेते हैं। मैंने बताया था ना कि हम बना रहे हैं आज पनीर वाले भटूरे, जो दिल्ली के बहुत फेमस हैं। तो यहाँ मैंने लिया है सौ सौ ग्राम पनीर, और ये पनीर भी मैंने घर में ही बनाया है।
अब इस पनीर को हम ग्रेट कर लेंगे और ध्यान रखना है कि हमें पनीर को मैश नहीं करना है। अगर मैश करेंगे तो ये भटूरे से निकल जाएगा। अब इसमें डालेंगे स्वाद के अकॉर्डिंग नमक और एक टीस्पून चिली फ्लेक्स, एक टीस्पून जी उसका सॉरी काली मिर्च या फिर सफ़ेद मिर्च का पाउडर, एक टीस्पून धनिया का पाउडर और एक टीस्पून जीरे का पाउडर। इन सारे मसालों को हम बहुत अच्छी तरह से हाथ से मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो इसमें चाट मसाला भी डाल सकते हैं, उससे भी बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। अब हरा धनिया डालकर अब इसको मिक्स करेंगे। ध्यान रहे कि धनिया बहुत बारीक कटा हुआ हो और उसमें धनिया की डंडी ना हो, वरना तो उससे भी भटूरे फूटने का डर रहेगा। अब इनको बहुत अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो ये हमारी जो स्टफिंग है वो भी तैयार हो चुकी है। चलिए अब एक घंटे के बाद देख लेते हैं मैदा। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी हो गई है मैदा एकदम। इसमें कितना अच्छा खिंचाव है, देख सकते हैं। बिल्कुल भटूरे के लिए इसी तरह की मैदा की ज़रूरत होती है, तभी भटूरे एकदम फूले फूले बनते हैं। अब देख सकते हैं इसमें हल्का हल्का खमीर सा भी आने लगा है। अब हमने ये इसमें ईस्ट तो डाला नहीं है, तो जो हमने इनो और वाइट विनेगर डाला है उसकी रिएक्शन से ही ये खमीर बना है। अभी खमीर बनने की शुरुआत है, अभी हमें ये और रखना है। अब और इसको कैसे रेस्ट देंगे वो भी देखिए। अब इसकी हम छोटी-छोटी लोइयाँ बना लेंगे। जैसा कि नॉर्मली हम जितना बड़ा भटूरा बनाते हैं उसे मैंने छोटे बनाए हैं क्योंकि कढ़ाई ज़्यादा बड़ी नहीं है। तो इस तरह इनमें क्या करेंगे, इसको हम इस तरह से कटोरी का शेप देते हुए इसमें थोड़ा-थोड़ा मसाला फिल कर लेंगे। आ, मसाले का भी ध्यान रखना है, हमें ज़्यादा नहीं लेना है क्योंकि भटूरे वरना फूटने का डर रहता है। इस तरह इसको मसाले को फिल करते हुए इन लोइयों को बनाकर हम एक साथ रख देते हैं। प्लेट को मैंने ग्रीस कर लिया है ताकि नीचे मैदा चिपके ना। अगर आपको सिंपल वाले भटूरे बनाने हैं तो वो भी आप इसी तरह से बनाएंगे, बस उसमें क्या करना है, स्टफिंग वाले पार्ट को आप स्किप कर दीजिए, बिल्कुल इसी तरह से बनेंगे। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को सब्सक्राइब भी कर लें और साथ में बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें ताकि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। और साथ में कमेंट्स में लिखना बिल्कुल ना भूलें कि आपको ये भटूरे की रेसिपी कैसी लगी है। अब लोई बनकर तैयार हो गई हैं, इन्हें रख देते हैं एक से डेढ़ घंटे के लिए रेस्ट पे, या दो घंटे के लिए, तीन घंटे के लिए, जितना भी आपके पास टाइम है आप रख सकते हैं। रखना इसलिए ज़रूरी है कि देखिए ये आपको क्रैक्स दिखाई दे रहे होंगे, तो जब हम इन्हें रख देते हैं तो ये क्रैक्स अपने आप ही ख़त्म हो जाते हैं और भटूरे बहुत अच्छी तरह से फूल जाते हैं। दूसरी समस्या क्या होती है कि जब हम भटूरे को बेलते हैं तो थोड़ी देर में वो फिर खिंच के सुकड़ के सॉरी, फिर वैसे ही हो जाता है, छोटा सा हो जाता है। तो जब आप इसे एक से दो घंटे के लिए रेस्ट पे रख देंगे ना लोई को, तब आपको इस तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। और रखना कैसे है, इसको एयर टाइट करके, इसमें हवा ना जाए इसलिए इसको ढक के रखें। चलिए दो घंटे के बाद मैंने यहाँ पे कढ़ाई में ऑयल डाल दिया है इसको फ्राई करने के लिए। अब हम अपनी लोइयों को देख लेते हैं। देखिए ये एकदम सॉफ्ट लोइयाँ तैयार हो गई हैं बनने के लिए। अब इन्हें हम एक एक करके बेल लेंगे। अब बेलने के लिए मैंने एक पटले पर इसको ग्रीस कर लिया है ताकि भटूरा नीचे से चिपके ना। अब इन्हें हल्के हाथ से बेलते हुए भटूरे का शेप दे देंगे। बस ध्यान रखें कि हमें बहुत हल्के हाथ से बेलना है क्योंकि मैदा भी सॉफ्ट है, तो जो मैदा है इसको फटने का डर रहेगा। तो इस तरह से बहुत हल्के हाथ से आप इसको बेलिएगा। देखिए कितना पतला भटूरा बना है, जबकि फिलिंग है इसके अंदर, आपको बिल्कुल आर पार दिखाई दे रही होगी। अब दूसरी चीज़ क्या है कि हमें जो ध्यान रखने वाली बात है वो ये है कि जो हमारा ऑयल है जिसमें हम इसको फ्राई करेंगे बिल्कुल धुएँ वाला गर्म होना चाहिए। जितना अच्छा गर्म रहेगा ऑयल हमारा भटूरा उतना अच्छा फूलेगा। आप देख सकते हैं कि पहला ही भटूरा मैंने ये डाला है और देखिए कितना अच्छी तरह से एकदम गोलू मोलू सा फूल गया है, है ना, एकदम मार्केट जैसा। तो ऐसा कुछ नहीं है कि हम घर में उतने अच्छे भटूरे नहीं बना सकते जितने कि हलवाई बनाते हैं। सब लोग बहुत अच्छी तरह से बना सकते हैं, बस ज़रूरत होती है थोड़े से सारी चीज़ों की मेज़रमेंट की और जो जितना जितना वक्त बताया है रेस्ट के लिए आप उस पर ज़रूर ध्यान दें, क्योंकि ये चीज़ें ऐसी होती हैं कि आप कहते हैं ना कि हम इंस्टेंट बना रहे हैं, इंस्टेंट कुछ भी नहीं होता, इन सारी चीज़ों में वक्त की बहुत ज़रूरत होती है। ये देखिए ये नीचे से फूट गया है तो इसमें हवा निकल गई है, वरना बहुत अच्छे भटूरे बनने हैं। ये देखिए फूले, एक भी भटूरा ऐसा नहीं है जो ना फूले, सारे भटूरे इसी तरह एकदम गोल गोल फूले हैं, देख सकते हैं। और आप अब एक चीज़ और है कि किसी लोगों को ना बहुत वाइट वाले भटूरे पसंद आते हैं, जो एकदम वाइट वाइट होते हैं, तो बस उसके लिए कि आप चीनी को स्किप कर दें। जब आप चीनी डालते हैं तभी इसी तरह से ब्राउन कलर आता है भटूरे में, अगर आप चीनी नहीं डालेंगे तो एकदम वाइट रहेंगे। देखिए यहाँ भटूरे बनकर एकदम तैयार हैं, कितने अच्छे लग रहे हैं देखने में भी। मैंने ये भटूरा एक तोड़ के रखा है, इसके अंदर का आप टेक्सचर देखिए, देखिए कितना अच्छा, बिल्कुल जो है ना होता है जाली वाला जो टेक्सचर होता है जो भटूरे के अंदर होता है, बिल्कुल वही वाला टेक्सचर आया है। जबकि हमने इसमें ना ही तो ईस्ट का यूज़ किया है, ना इसमें हमने दही का यूज़ किया है। बस आप अपने घर में ज़रूर इस तरह से भटूरे बना के देखिए और फिर बताइए कि आपके भटूरे कैसे बने हैं। चलिए मुझसे तो भाई रहा नहीं जा रहा है, मैं जल्दी से फटाफट खा के देखती हूँ, उसको टेस्ट करती हूँ कि मेरे भटूरे कैसे बने हैं।
और छोले की रेसिपी मैं पहले बता चुकी हूँ तो इसलिए आज मैंने छोले की रेसिपी नहीं बनाई है। वाह, खाने में बहुत टेस्टी लग रहे हैं। बहुत ही अच्छा टेस्ट आ रहा है, एकदम खिंचे खिंचे से भी हैं, क्रिस्पी भी हैं। तो आप इस मेथड से एक बार भटूरे ज़रूर बनाइएगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।